नमस्कार, मैं मलिक चौहान और आप देख रहे हैं Parivartan news channel. Parivartan news channel में आप सभी का स्वागत है। आइए देखते हैं आज की अहम खबरें। एक तरफ हम बड़े जोश के साथ ये नारा लगाते हैं, जय जवान जय किसान, और दूसरी तरफ हमारा वही किसान दिन रात मेहनत करके खेतों में बीज बोता है, लेकिन अपनी फसलों को पानी समय पर नहीं दे पाता। कारण है बिजली का ना होना। ये एक आम समस्या हो चुकी है। खेतों में डीपी बंद हो जाने या जल जाने पर कई कई दिनों तक किसान अपनी फसलों को पानी नहीं दे पाते। ऐसी ही एक समस्या किनवट तालुके के मांडवा और रायपुर तांडा गांव के किसानों को भी हुई, जब इन इलाकों में डीपी जल जाने के कारण यहां के किसान अपनी फसलों को पानी देने के लिए बिजली ना होने के कारण परेशान थे। दस दिन गुजर जाने पर भी इन इलाकों में बंद पड़ी डीपी को दुरुस्त नहीं किया गया। थक हार कर ये किसान अपनी फरियाद लेकर हिंगोली लोकसभा के सांसद हेमंत पाटिल तक जा पहुंचे। सांसद हेमंत पाटिल ने इस समस्या को गंभीरता से लेकर तुरंत ही बिजली विभाग के आला अधिकारियों से संपर्क किया और उन्हें इन इलाकों में तुरंत बिजली शुरू करने की मांग की। बिजली विभाग के अधिकारी तुरंत हरकत में आकर 10 दिनों से बंद पड़ी डीपी को बदलकर इन इलाकों में 100 केवी की नई डीपी लगवाई। सांसद हेमंत पाटील द्वारा अब तक किनवट माहूर तालुके में 200 के करीब डीपी लगाई जा चुकी है। अपनी फसलों को पानी देने के लिए बिजली की व्यवस्था कराने पर इस इलाके के किसानों ने सांसद हेमंत पाटिल का आभार माना है। किनवट शहर से गुजरने वाले राष्ट्रीय महामार्ग के निर्माण का काम शहर तक आ चुका है। शहर के कई हिस्सों में पेड़ों की कटाई भी हो चुकी है, लेकिन लगता है जब तक महामार्ग का काम पूरा नहीं हो जाता तब तक समस्याएं इस महामार्ग का पीछा नहीं छोड़ेंगी। कभी बाईपास बनाने को लेकर समस्या खड़ी कर दी जाती है तो कभी अभयारण्य व इको जोन का सवाल खड़ा करके काम को रोकने की कोशिश की जाती है, तो कभी शहर में से गुजरने वाली बड़ी गाड़ियों का सवाल पैदा कर दिया जाता है।
एक तरफ शहर समेत पूरे तालुके के निन्यानवे पॉइंट निन्यानवे प्रतिशत जनता यही चाहती है कि यह महामार्ग शहर से गुजरे ताकि शहर का विकास हो सके, तो वहीं दूसरी तरफ कुछ लोगों के बनाए गए शिष्टमंडल द्वारा इस महामार्ग के काम में अड़थड़ा निर्माण करके इस महामार्ग की 120 120 फीट की चौड़ाई को कम करके 60 फीट रखने की चर्चाएँ भी सुनने को मिल रही है। अगर ये चर्चाएँ सच साबित होती है तो क्या इसे महामार्ग कहना सही साबित होगा? ऐसी समस्याएँ सिर्फ किनवट शहर में ही क्यों? यही महामार्ग भोकर व हिमायत नगर से भी होकर गुजरा है। वहाँ भी शहरों में इसकी चौड़ाई 120 फीट रखी गई है। लेकिन क्या कभी आपने भोकर व हिमायत नगर के नागरिकों द्वारा इस महामार्ग को लेकर किसी तरह का विरोध देखा है? नहीं तो फिर ऐसा विरोध सिर्फ किनवट में ही क्यों? राष्ट्रीय महामार्ग की 120 फीट की चौड़ाई को 60 फीट करने जैसी चर्चाओं से किनवट शहर के नागरिकों में काफ़ी गुस्सा देखने को मिल रहा है। अगर महामार्ग की चौड़ाई 120 फीट से 60 फीट हो जाती है तो किनवट के नागरिकों का गुस्सा कहीं किसी आंदोलन का रूप ना ले ले।